मुझे बहुत खेद है उन 63 लोगों के लिए जो अपनी जाने गवा चुके हैं गोरखपुर के उस हस्पताल में I pray for their spirits and I pray for their families लेकिन एक बात मैं आपको बता सकता हूँ कि उन 63 लोगों में कोई भी वी आईपी नहीं था गैरंटी कर सकता हूँ आपको अगर 30-40 बच्चों की जान गई है तो 18 एडल्ट्स की भी जान गई है वो अपने पीछे families भी छोड़ के जा रहे हैं उन families के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है मैं इस मुद्दे को आज political मुद्दा नहीं बनाऊंगा मैं ये नहीं कहूंगा कि वो गोरखपुर जो 20 साल से जहां योगी अदित्यनाथ पार्लेमेंट जाते रहे हैं MP बनके ये हादसा वहां हुआ क्योंकि ये बुद्दे को politicize करने के बराबर होगा और वो गलत है सारी opposition parties आज घिराव में हैं योगी अदित्यनाथ जी resign करो ठीक है वो उनका काम है मैं वो करूँगा जो मुझे सही लगता है मैं कभी वीडियो स्क्रिप्ट के साथ नहीं बनाता इसलिए मैं दिल खोल के बोल बहता हूँ योगी अदित्यनाथ चीफ मिनिस्टर उसी हस्पताल में गए 9 अगस्त को हस्पताल वालों ने उनको रिपोर्ट सब्मिट करी तो ये क्यों नहीं बताया कि ऑक्सिजन खतम होने वाली है या अगर बताया तो क्यों नहीं action हुआ कोशिश करिए ज़रा दो मिनिट के लिए अपनी नाग पकड़ के देखिए देखिए जब ऑक्सिजन नहीं मिलती तो कैसे तरपते हो आप हस्पिटल का स्टाफ क्यों नहीं तरपा मंत्री जी क्यों नहीं तरपे क्योंकि चलता है यही होता ना भारत में कहते हैं ऑक्सिजन खतम हो गई फिर कहते हैं वो जो लखनव की कंपनी है उसके उपर रेट्स हो गई आज क्यों भाई दस लाख रुपे की क्रेडिट लिमिट थी 68 लाख रुपीज किसी का अगर बिल हो गया तो क्या वो कंपनी चलाएगा यह कालि नहीं देता में अपने वीडियों बहुत भतता ते हैं या गालियां देते हुए अगर आज आज 63 इनसानों की बजाए, 63 गाए की मोत हो गई होती, गाए याइ यानि मेल वाली गाए नहीं, गाए यानि गाए, गणाय गाए, तो पता है यहा कितने रायट्स हो गए होते हैं इस देश में, लेकिन लेट्स नॉट टेक इट देर चलता है राइट ये भार्तियों का एटिटूड बन गया है ये सरकारी महिकमों का एटिटूड बन गया है चलता है ये सोचिए कि अगला कौन सा हस्पताल है जहाँ पर ये सब होने वाला है वहाँ पे audits कराईए, क्या सीखा आपने गोरतपुर से कौन से अगले हस्पताल में यह होने वाला है क्यों हस्पताल वाले ऐसे उनके बच्चे नहीं न मरते आपके और मेरे मच्चे मरते हैं न योगी अदित्यना जी ये मुद्धा सिरफ आपका नहीं है आपका भी है आपके हेल्थ मिनिस्टर का भी है वैसे तो मैंने ये भी सुनाए कि जहां योगी अदित्यना जाते हैं कोई मौईना करने वहाँ पे दो दिन पहले एसी और कूलर भेजे जाते हैं और जब वो मौईना उनका खतम होता है तो वहाँ से AC और cooler भी गायब हो जाते हैं oxygen cylinders के साथ तो ऐसा नहीं हुआ होगा ये तो मुझे पक्का है लेकिन क्या चाते हैं किस किसम का भारत चाते हैं हम viewers ये बताईए आप मुझे ऐसा भारत जहां ये अगली बार कहीं और होगा क्यों नहीं पार्लिमेंट हिल जाता क्योंकि हम लोग सिर्फ सोशल मीडिया पे है सडकों पे नहीं उतरते इसलिए चलो मैं तो खुले दिल से बोलता हूँ जो मुझे सही लगता है पुट तस सिस्टम राइट ये मेक इन इंडिया के नाम पे अगर आप ऑफिशल वेंडर्स की पेमेंट्स नहीं रिलीज करोगे तो भाया कंटेनर मगालो चाइना से बड़े आते हैं इतने बड़े बड़े कंटेनर होते हैं कभी ऑक्सिजन ना खतम होती अजादी दिवस आने वाला है 15 अगस्त को पूरे सोशल मीडिया पे डोट बाय चाइनीज प्रोडक्स डोट बाय चाइनीज प्रोडक्स अरे तो सरकार इंपोर्ट बैन कर दे ना चाइना से अगर इतनी तकलीफ हो रही है क्यो बाबा राम देव सरकार से गोहार नहीं लगाते उनकी एड आती है आजकल हर एप के नीचे डोट बाय चाइनीज प्रोडक्स डोट बाय चाइनीज प्रोडक्स सरकार को बोलो ना बाबा राम देव कि चाइनीज प्रोडक्स का इंपोर्टी बैन कर दो ना ये छोटी छोटी एडवर्टिसमन करके तो सर नहीं चलेगा दरसको यह अब आपके उपर है कि ये वीडियो फेसबूक पे कितना सरकुलेट होता है और कितनी जल्दी पारलेमेंट में पहुंचता है क्योंकि आपकी आवाज है मेरी आवाज है हमारी आवाज है और यही आम प्रेस की आवाज है आपकी प्रेस मेरी प्रेस हमारी प्रेस यही है ना आम प्रेस आम लोगों की प्रेस क्यों नहीं बोलेंगे हम जरूर बोलेंगे भक्त आएंगे यहाँ पे वो कालिया देंगे मैंने तो पहले एक पर ही योगी अदित्यनाथ को रिक्वेस्ट भी किया था कि सर कुछ करो आप इतने बड़े भारत के स्टेट के चीफ मिनिस्टर हो बैड वर्ट्स बैन कराऊ ना जला सोशल मीडिया पर पर आप ने तो कोई जवाब नहीं आए सर आपकी तरफ से मैंने तो प्रदानमंत्री के ओफिस को भी टाइक किया था जब छोटी छोटी इशूज को एड्रेस नहीं किया जाता ना तब 63 लोगों की एक जटके में मौत होती है अब आपकी मर्जी कि आप इस वीडियो का क्या करना चाते हैं मैं तो अंदर से सड रहा हूँ आज भून रहा हूँ आज कि 70 साल की अजादी होगा लेकिन भारत में आज ऑक्सिजन नहीं मिलती है अस्पतालों में फिर हम कहेंगे मेरा भारत महान अगर भारत को इस से भी ज़्यादा महान बनाना है तो मेनद करनी होगी ओडिट्स करनी होगे होस्पिटल के सच बोलना होगा और वो सच बोलते हुए शायद वो सच रिपोर्टों में न रह जाए उनको जंदा तक लेगे जाना होगा जबत करनी होगे होगे जहादा महत्व इंसानों को दिया जाएगा जैहिंद रॉबिन रॉबिन अगरे लिए झाल झाल